हमारे साथ जूरे रहने के लिए स्मार्ट गयान चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही इस बेल आइकन को दबाना मत भूलिए हेलो दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताऊंगा कि कैसे आप अपने वाटसेप के डिलीटेड वीडियो को वापस ला सकते हैं अगर आपसे WhatsApp का वीडियो डिलीट हो गया है किसे ने आपको वीडियो भेजा और वो वीडियो आपसे डिलीट हो गया या फिर उसने आपका वीडियो डिलीट कर लिया ठीक है जो आपको भेजा है वो वीडियो डिलीट कर लिया है तो उसको आप कैसे वापस ला सकते हैं कैसे recovery कर सकते हैं तो इसके लिए सबसे पहले मैं आपको WhatsApp में जा करके और यहाँ पर आप देख सकते हो कि मेरे पास अभी एक वीडियो आया है ठीके तो इस वीडियो को मैं आपको दिखा जाता हूँ गैलिरी में जा करके भी तो आपको दिख रहा होगा यहाँ पर गैलिरी में जाने के बाद recent पर क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो कि मेरे पास यहाँ पर एक वीडियो आया है ठीके तो इस वीडियो को मैं WhatsApp से डिलिट कर लेता हूँ ठीक है तो यहाँ पर मैं इस वीडियो को डिलीट कर लेता हूँ और डिलीट करने के बाद मैं आपको गैलेरी में भी जाकर की दिखा देता हूँ कि गैलेरी से भी डिलीट हो गया है ये वीडियो तो आप देख सकते हूं कि वीडियो जो है वो gallery से भी delete हो गया है तो ये वीडियो मेरे से delete हो गया अब मैं इस वीडियो को कैसे वापस लाऊंगा ठीक है तो इसके लिए आपको सबसे पहले एक application को download करना होगा आपने phone में तो इस application को download कर लिजिये और इसका application का download link मैंने वीडियो के नीचे description में भी दे दिया है तो आप जाकर करके वहाँ से download कर सकते है click करने के बाद इसको open कीजिए ठीक है download करने के बाद इसको open कीजिए और open होने के बाद यहाँ पर get start पर click कीजिए ठीक है उसका permission जो मांगेगा इसको allow पर click कीजिए फिर get start पर click कीजिए ठीक है अब आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा recovery your data इसको click करना है देन आपको एक यहाँ पर जो add आगा उसको skip कीजिए फिर आपको यहाँ पर दिखरा है delete your video delete video इसको click करना है click करने का यहाँ पर एक दो add आएंगे तो इसको आप skip कीजिए क्योंकि यह जो application यह फिरी का है तो इसमें थोड़े बहुत add आएंगे तो अब आप देख सकते कि यहाँ पर जो मैंने वहाँ पर video delete किया है वो video यहाँ पर आ चुका है तो इसको आपको कैसे है फिर से अपने mobile में लाना है simple आपको इस पर click करना है then उसके बाद यहाँ पर restore वाले option पर click कर देना है तो restore वाले option पर जैसे ही आप click करेंगे यहाँ से वो video हट जाएगा और आपके gallery में आ जाएगा तो चलिए मैं अपने gallery में भी जा करके देख लेता हूँ एक बार कि यह video आया है या नहीं आया है तो हम अपने gallery को open करते हैं open करने के बाद अब हम फिर जाते है recent में और recent में जाने के बाद अब आप देख सकते हो कि फिर यहां पर जो हमारा video डिलिट हुआ है वह वापस आ गया है तो आप देख सकते हो just now में यहां पर एक अभी आया है application यहां पर जो video आया है अब अपने हम WhatsApp में भी जा करके देख लेते कि क्या यहां पर भी वापस आया है video या फिर नहीं तो यहां पर आप क्लिक करके फिर देख सकते हो कि यहां पर जो video है वह अभी आया है आप time भी मिला सकते हो तो इस तरह इस परकार से आप अपने deleted video को वापस ला सकते हैं